Hi guys, welcome back to my channel and my channel name is Study Connection. तो one word substitution में आज हम सीरीज़ 11 करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम देखेंगे one who pays too much attention to his clothes and appearance, जो बहुत अधिक ध्यान देता है अपने क्लॉथ्स पे और अपने लुक्स पे, उसे क्या कहते हैं? तो हमारे ऑप्शंस हैं first dandy, next souvenir, next battery या एक्सटेम्परी। तो हमारा आंसर है डैंडी। नेक्स्ट सुवेनिया, ये क्या होता है? तो उसे कहते हैं हम यादगार या निशानी जिसे कहते हैं। For example, I bought the perfumes as a souvenir of Dubai. मैंने परफ्यूम खरीदा दुबई के निशानी के रूप में। नेक्स्ट है बैटरी, ये क्या होते हैं? तो उसका अर्थ होता है तोपखाना, means a group of big guns. Okay, next है एक्सटेम्परी। एक्सटेम्परी का अर्थ होता है बिना तैयारी का, जैसे एन एक्सटेम्परी स्पीच, बिना तैयारी के जो स्पीच होता है उसे हम कहते हैं एक्सटेम्परी स्पीच। नेक्स्ट है a person who follows blindly devoted to an idea, उसे क्या कहते हैं? तो हमारे ऑप्शंस हैं शोविनिस्ट, फेमिनिस्ट, इफेमिनेट या ऑर्फेन। तो हमारा आंसर है सोविनिस्ट, यानी अंध राष्ट्रीयता या उग्र राष्ट्रीयता जिसे कहते हैं। तो इसके ऑप्शंस में है feminist, one who thinks the welfare of women, जो वीमेन्स के वेलफेयर के बारे में सोचता है उसे कहते हैं feminist. Effeminate, one who behaves like a women, जो स्त्रियों के जैसा व्यवहार करता है उसे कहते हैं इफेमिनेट। नेक्स्ट है ऑर्फन, यानी अनाथ, जिसके माता-पिता ना हो उसे हम कहते हैं ऑर्फन, और उन्हें रखते हैं हम ऑर्फनेज में, यानी अनाथालय में उसे रखते हैं। ओके, अगला है a man whose wife is unfaithful to him, एक ऐसा इंसान जिसकी पत्नी विश्वास पात्र नहीं है तो उसे क्या कहते हैं? तो हमारे ऑप्शंस हैं ककोल्ड, श्रू, बेबी या रेगेलिया। तो हमारा आंसर है ककोल्ड। इसके ऑप्शंस में है श्रू, श्रू मतलब होता है झगड़ालू स्त्री। नेक्स्ट बेबी, बेबी मतलब होता है टोली, a group of girls is called bevy. Next है रेगेलिया, तो इसका अर्थ होता है राज चिन्ह। तो अगला है one who pretends illness to escape duty, जो बीमारी का बहाना बनाते हैं वर्क में जाने से बचने के लिए, तो उसे क्या कहते हैं? तो हमारे ऑप्शंस हैं मेलिंग्रा, इनसेशिबल, एम्बिगुअस या टॉरेंट। तो हमारा आंसर है मेलिंग्रा।
मतलब रोग का बहाना करने वाला। तो इसके ऑप्शंस भी देख लेते हैं। इनसेशिबल तो उसका अर्थ होता है अतृप्त, जिसे तृप्त ना किया जा सके, इम्पॉसिबल टू सेटिस्फाई तो उसे कहते हैं इनसेशिबल। नेक्स्ट है एम्बिगुअस। एम्बिगुअस का मतलब होता है अस्पष्ट, एन एम्बिगुअस मैसेज। नेक्स्ट है टॉरेंट। टॉरेंट का मतलब होता है मूसलाधार बारिश। ओके, तो आगे है a person who has a long experience of any occupation. वह इंसान जिसे किसी काम का बहुत अधिक एक्सपीरियंस हो उसे क्या कहते हैं? तो हमारे ऑप्शंस हैं वेटरन, पीडेंटिक, पंक्शिलियस या ब्लेमिश। तो हमारा आंसर है वेटरन या दिग्गज या अनुभवी जिसे कहते हैं, वेटरन कलाकार, दिग्गज कलाकार। नेक्स्ट है पीडेंटिक। पीडेंटिक मतलब होता है पंडिताऊ या रूढ़िवादी जिसे कहते हैं। नेक्स्ट है पंक्सिलियस, ये होता है समयबद्ध या अति शिष्टाचारी जिसे कहते हैं, जैसे कि एक होस्ट होता है। नेक्स्ट है ब्लेमिश। ब्लेमिश मतलब होता है कलंकित करना। आगे नेक्स्ट है जर्नी टू होली प्लेस, पवित्र स्थानों की यात्रा क्या कहलाती है? तो हमारे ऑप्शंस हैं पिलग्रिमेज, प्लेटोनिक, एक्रोबेट या रोबस्ट। तो हमारा आंसर है पिलग्रिमेज, तीर्थ यात्रा करना जिसे कहते हैं। ऑप्शंस में है प्लेटोनिक। प्लेटोनिक का अर्थ होता है आदर्शवादी। नेक्स्ट है एक्रोबेट। एक्रोबेट का अर्थ होता है कलाबाज। नेक्स्ट है रोबस्ट, इसका अर्थ होता है मजबूत होना। ओके, आगे है डिटेल्ड प्लान ऑफ जर्नी, यात्रा के विवरण को क्या कहते हैं? तो हमारे ऑप्शंस हैं आइटिनरी, हॉन्ट, डेमागॉग या एंटीपैथी। तो हमारा आंसर है आइटिनरी। हॉन्ट मतलब होता है डराना। नेक्स्ट है डेमागॉग, जन समुदाय के नेता को हम कहते हैं डेमागॉग। नेक्स्ट है एंटीपैथी। एंटीपैथी का अर्थ होता है घृणा करना। आगे है a heavy fall of rain that start suddenly, मूसलाधार बारिश को क्या कहते हैं जो कि अचानक आ जाती है? तो हमारे ऑप्शंस हैं ड्रिजल। ड्रिजल का अर्थ होता है बूंदाबांदी होना या फुहार होना। नेक्स्ट है डाउनपोर, तो हमारा आंसर है डाउनपोर, मूसलाधार बारिश। ऑप्शंस में है रिजर्वायर, इसका अर्थ होता है जलाशय। नेक्स्ट है हरिकेन, इसका अर्थ होता है तूफान, आंधी तूफान को कहते हैं हम हरिकेन। आगे है a person who collects stamps, डाक टिकट के संग्रह को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं फिलाटेलिस्ट।
यह है हमारा आंसर। इसके ऑप्शंस में है numismatist, a person who collects coin, जो कॉइन का कलेक्शन करते हैं उसे कहते हैं न्यूमिस्मेटिस्ट। नेक्स्ट है ऑर्निथोलॉजिस्ट, पक्षियों का अध्ययन करने वाला कहलाता है ऑर्निथोलॉजिस्ट। नेक्स्ट है nephrologist. Nephrologist is a medical doctor who specialize in kidney care and treating diseases of the kidney. जो किडनियों के रोग संबंधी अध्ययन करते हैं उन्हें कहते हैं हम नेफ्रोलॉजिस्ट। तो अगला है one who secretly listens to talks of others, जो दूसरों की बातें छुप छुप कर सुनते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो हमारे ऑप्शंस हैं ईव्सड्रॉपर, एक्सेंट्रिक, एडिबल या ईगोइस्ट। तो हमारा आंसर है ईव्सड्रॉपर। ऑप्शंस में है एक्सेंट्रिक, जिसका अर्थ होता है विलक्षण व्यक्ति या सनकी आदमी जिसे कहते हैं। नेक्स्ट है एडिबल, खाने योग्य चीज़ों को कहते हैं एडिबल। नेक्स्ट है ईगोइस्ट, इसका अर्थ होता है स्वार्थी, जो केवल अपने बारे में ही सोचता है उसे कहते हैं ईगोइस्ट। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक कर लीजिए और मोर अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much for watching.